नमस्कार प्रिय साथियों, एक बार फिर से आपका तहे दिल से हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार study material for exam में। तो प्रिय साथियों, आप सबको पता है rajasthan police constable के लिए जो हमारी एक सीरीज चल रही है महिला एवं बाल अपराध, इसके टॉप 200 हम महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं, जिसमें से आज इसका पार्ट है चार, जिसमें आज टॉप मोस्ट जो टेन क्वेश्चन है, अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो आगामी आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे और ये रिसर्च करके बनाए गए हैं प्रिय साथियों। और गत जो परीक्षा हुई है उसमें ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आए हुए हैं और उनके आधार पे पूरा रिसर्च करके जो आपके टॉप अति महत्वपूर्ण प्रश्न बनने वाले हैं, जो आपके लिए एक तरह rajasthan police दो हज़ार इक्कीस में बहुत बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो आपका बिना टाइम वेस्ट किए हम आज के जो टॉप टेन क्वेश्चन है उस पर चर्चा करेंगे। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में जो बेल आइकन घंटे है उस पर ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि गवर्नमेंट से जुड़ी जो एजुकेशन ऑफिशियल न्यूज है एकमात्र इस चैनल पर मिलती रहे। और rajasthan police constable के लिए जो महिला बाल अपराध की जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसकी जो प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएंगे, वहां से आप देख लेना। और उसके जो आपके जीके के क्वेश्चन है वो जीके एंड जीएस के वो भी आपके प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की सीरीज चल रही है। चलो बिना टाइम वेस्ट की स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज का पहला क्वेश्चन। आज की सीरीज का प्रथम क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण, बाल विवाह निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ तीस का मसौदा किसके द्वारा तैयार किया गया? बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले बता देता हूं, ये जो उन्नीस सौ तीस का बाल विवाह जो बाल विवाह निरोधक अधिनियम था ये किसके द्वारा लाया गया था? ये लाया गया था आपके हरविलास शारदा। हरविलास शारदा कहाँ के थे? अजमेर के थे, एक सामाजिक सुधारक, ठीक है, इनके द्वारा लाया गया था। ये इसको बोलते हैं उन्नीस सौ उनतीस का बाल विवाह निरोधक अधिनियम, जो आपके एक अप्रैल को, कब, टॉप मोस्ट क्वेश्चन है आपके, ध्यान रखना, रट लेना, कब हुआ था? एक अप्रैल को, एक अप्रैल उन्नीस सौ तीस को लागू हुआ था बाल विवाह निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस। मसौदा किसके तैयार, तैयार द्वारा तैयार किया? हरविलास शारदा। कहाँ के थे? अजमेर के थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बाल अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रिय साथियों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बाल अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष बीस नवंबर को, बीस नवंबर को बाल अधिकार दिवस मनाया जाता है। इसका right answer option number C. Next question की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम कब लागू हुआ था? तो आपको पता है, मैंने बताया था, सबसे पहले शारदा एक्ट कंप्लीट बता दिया, उसके बाद में जो गवर्नमेंट के द्वारा जो बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम दो हज़ार छह वो आया था, वो लागू कब हुआ था? तो मैं आपको बता देता हूं, बिल्कुल आपको भूलना नहीं है प्रिय साथियों। उसमें आपको दो फैक्ट पूछे जाते हैं। कितने फैक्ट पूछे जाते हैं? दो फैक्ट। कि पहली बात, पारित कब हुआ था? तो पारित वो हुआ था दस जनवरी को, दस जनवरी दो हज़ार सात को। कब हुआ था? दस जनवरी दो हज़ार सात को पारित हुआ था। लेकिन लागू की बात करें तो एक नवंबर दो हज़ार सात को लागू हुआ था। पारित आ जाए तो दस जनवरी दो हज़ार सात और लागू की बात करें तो एक नवंबर दो हज़ार सात। बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम कब लागू हुआ था? एक नवंबर दो हज़ार सात को। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर सी। बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है प्रिय साथियों। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, राजस्थान में राज्य बालिका नीति कब जारी की गई है? ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा 24 जनवरी 2013 को। 24 जनवरी 2013 को आपके राजस्थान के अंदर जो राज्य बालिका नीति है वो जारी की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर आज का टॉप मोस्ट क्वेश्चन है शारदा एक्ट, क्वेश्चन नंबर पांच है। शारदा एक्ट में विवाह योग्य जो बालक की उम्र कितनी मानी गई है? विवाह योग्य बालक की उम्र कितनी मानी गई है? बालक की बात कर रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको पता है राजस्थान के अंदर सबसे पहले आपको अकबर के द्वारा सबसे पहले तीन उम्र पूछी जाती है कि अकबर के द्वारा, फिर आता है शारदा एक्ट, शारदा एक्ट, फिर आता है जो अधिनियम है आप हमारे जो बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 अधिनियम, ठीक है, उसके द्वारा जो निर्धारित उम्र की कितनी की गई है। तो सबसे पहले बालक की पूछते हैं, फिर महिला महिला की पूछते हैं। ठीक है, तो इसमें मैं उम्र बता देता हूँ। सबसे पहले बात करें, अभी वर्तमान में आपको सबको पता है बालक की उम्र होती है 21 और महिला की उम्र होती है 18, ये तो सबको पता है, बेसिक क्वेश्चन। लेकिन जब शारदा एक्ट और अकबर वाला पूछा जाता है तो इसमें कौन सी कौन सी उम्र याद रखनी है आपको। जब शारदा एक्ट में आपको याद रखनी है अट्ठारह वर्ष, अट्ठारह वर्ष किसकी, अट्ठारह वर्ष तो थी मेल की निर्धारित कर रखी थी, और अट्ठारह में से चार कम कर लो आप, अट्ठारह में से चार कर लो, चौदह वर्ष उम्र किसकी तय कर रखी थी, फीमेल की, कि ये योग्य, इससे जो अबव है वो विवाह के योग्य माना जाता है, और जो इससे कम है वो एक बाल विवाह माना जाएगा। ये तो थी शारदा एक्ट की। फिर बात करते हैं अकबर के द्वारा इसकी जो निर्धारित उम्र कितनी की गई थी वो आपको पता होगा, इसमें की गई थी सोलह, कितनी मेल की सोलह की गई थी, और सोलह में से चार निकालो आप, फिर आती बारह, ये से ध्यान रखना आप, चार माइनस कर लेना है। ठीक है, तो सोलह और बारह, फीमेल की कितनी थी बारह वर्ष और मेल की सोलह वर्ष, शारदा एक्ट में अठारह वर्ष और इधर चौदह वर्ष, और जो वर्तमान में चल रही है वो इक्कीस वर्ष और अट्ठारह वर्ष। ये टॉप मोस्ट आपको फैक्ट याद रखना है, इनमें से 100% मान के चलो एक क्वेश्चन छपने वाला है। rajasthan police constable 2021 के लिए महत्वपूर्ण साबित क्वेश्चन नंबर आज का पांच। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए अठारह वर्ष। अठारह वर्ष मानी गई है किसकी, बालक की, और बालिका का कितनी मानी है, चौदह वर्ष बालिका की मानी गई है, ये बालिका की उम्र है। आपको कौन सा भी पूछ सकता है, आपको फैक्ट याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर छह, बाल विवाह को राजस्थान में सर्वप्रथम किस रियासत ने प्रतिबंधित किया था? सर्वप्रथम बाल विवाह को रोकने वाली रियासत कौन सी थी? तो सबको पता है राजस्थान में एक मारवाड़ रियासत थी, उसने बाल विवाह को रोका था। तो कौन सी रियासत थी मारवाड़ के अंदर, कौन सी रियासत आती है, जोधपुर रियासत। जोधपुर रियासत के द्वारा ये जो होगी मारवाड़ रियासत, ठीक है, इसमें अठारह सौ पिचासी, डेट भी याद रख लेना, अठारह सौ पिचासी में प्रताप सिंह के द्वारा, किसके द्वारा, प्रताप सिंह के द्वारा जोधपुर में इसको सर्वप्रथम इस बाल विवाह को प्रतिनिषेध घोषित किया गया था।
मैं आपको बता देता हूँ, तीन फैक्ट आपसे पूछे जाते हैं। एक पूछा जाता है सती प्रथा, एक पूछा जाता है कन्यावध हत्या, कन्यावध, ठीक है, और एक पूछा जाता है आपको बाल विवाह कौन सी रियासत से संबंधित है। सर्वप्रथम आपको पता होगा बाल विवाह मैंने बता दिया, बाल विवाह पर जोधपुर रियासत याद रखना। कौन सी रियासत? जोधपुर रियासत। केस से कन्या से कोटा याद रखना, कोटा कन्या वाला, ठीक है। कोटा रियासत में जो कन्यावत पे रोक, कन्यावत पे जो रोक लगाई थी कोटा रियासत ने, बाल विवाह पर किसने लगाई थी? जोधपुर। अब सती, सती वाली राजस्थान में बूंदी रियासत ने लगाई थी। किसने लगाई थी? बूंदी रियासत ने। ये तीन फैक्ट आप याद रखना, ठीक है, कंफ्यूज हो बिल्कुल मत होना है। कौन सी? सती प्रथा, कन्यावध वाला और बाल विवाह, इन तीनों फैक्ट आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सात आज का। भारत का प्रथम बाल सुधार जो कारागार है कहाँ स्थापित किया गया था? तो बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आप रट के लो। भारत का प्रथम बाल सुधार सुधार कारागार है ये आपके कलकत्ता में स्थापित किया गया था, ना कि जयपुर और नई दिल्ली और मुंबई में। कहाँ पर? कलकत्ता में। कब किया गया था कलकत्ता के अंदर? तो इसकी जो डेट भी पूछी जाती है वो आप याद रखना, 1930 के अंदर कलकत्ता के अंदर भारत का प्रथम बाल सुधार कारागार स्थापित किया गया था। ये टॉप मोस्ट क्वेश्चन आज का था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, बाल विवाह निषेध अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत, कौन सी धारा के अंतर्गत विवाह माना जाएगा यदि दोनों में से एक नाबालिग हो? तो बाल विवाह अधिनियम है उसकी धारा कौन सी है जिसमें यह बताया गया है कि लड़का और लड़की दोनों में से कोई एक, जरूरी नहीं है दोनों नाबालिग हो, दोनों में से कोई एक भी नाबालिग हो गया तो वे विवाह कौन कौन सा विवाह माना जाएगा? बाल विवाह माना जाएगा। ये क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जा रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? धारा दो। कौन सी? धारा दो। धारा दो में ये प्रावधान लिखा गया है कि चाहे लड़का हो चाहे लड़की, उसकी उम्र अगर आपके कम होगी, दोनों नाबालिग होगी, ठीक है, उम्र मैंने निर्धारित कितनी थी, दोनों तीनों की उम्र बता दी, किस किस में, अकबर के टाइम, शारदा एक्ट के टाइम और गवर्नमेंट के अधिनियम के एक्ट के, ठीक है, 2006 वाले एक्ट के तहत मैंने जो उम्र बता दी उसके हिसाब से आपको याद रखना चाहिए। अगर उस उम्र से जो कम है, कौन जो नाबालिग माना जाता है अगर दोनों में से, तो वो ये प्रावधान किसके अंदर है? धारा दो के अंदर। ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, बाल विवाह निषेध अधिनियम में सजा का प्रावधान है, कितनी सजा का प्रावधान है? अगर बाल विवाह माना जाता है तो कितनी रुपए जो जुर्माना है और कितने साल की सजा का प्रावधान है? तो इसमें आप याद रखना फैक्ट एक है, इसमें दो साल तक की सजा का प्रावधान और एक लाख रुपए तक जुर्माना हो सकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर। कितने? दो साल की तो सजा हो सकती है और एक लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर आज का अंतिम लास्ट और मोस्ट क्वेश्चन, बाल विवाह प्रतिषेध अधिकारी के कर्तव्य की कौन सी धारा में वर्णित किया गया? जो बाल विवाह प्रतिषेध अधिकारी है उसका जो कर्तव्य है, कर्तव्य वो किस धारा के अंदर वर्णित किए गए हैं? तो आपको याद रखना है जो भी कर्तव्य है इसके धारा 21 के अंदर, कितने? धारा 21 के अंदर जो अधिकारी है प्रतिषेध अधिकारी उसके जो कर्तव्य हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, धारा 21 के तहत इसको प्रावधान दिया गया है। अगर वीडियो अच्छा लगा साथियों तो अपने सभी साथियों को शेयर की जरूर कीजिए। पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन को जरूर दबाएं। जय हिंद, फिर मिलेंगे आपको एक अगले नए वीडियो में।